नमस्कार दोस्तों, हमारे Online tuition adda चैनल पर आपका स्वागत है। असफलता सफलता की सीढ़ी है, ये बात हंड्रेड परसेंट सही है कि कोई भी व्यक्ति जो सफल हुआ है कभी ना कभी वो ज़रूर असफल हुआ है, तभी जाकर सफल हुआ है। डायरेक्ट कोई सफल नहीं हो जाता है, ज़रूर अपने लाइफ में असफल होता है। उसी से रिलेटेड यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण कहानी है। इस कहानी से आप ये चीज़ सीखेंगे कि कैसे व्यक्ति असफल होने के बाद भी सफल हो सकता है। और इस कहानी में दोस्तों मैं आपको एक एक शब्द को पढ़ना भी सिखाऊंगा, साथ में यह motivational story है। तो आइए दोस्तों यहाँ से हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है, असफलता सफलता की सीढ़ी है। देखिए स में भी बड़ी की मात्रा है, ड़ में भी बड़ी की मात्रा है। कैसे पढ़ेंगे? सीढ़ी। कैसे पढ़ेंगे? सीढ़ी। असफलता सफलता की सीढ़ी है, ठीक है। यहाँ से हम लोग पढ़ते हैं इसको। सभी के जीवन में एक समय ऐसा आता है जब सभी चीज़ें आपके विरोध में हो रही हों और हर तरफ से निराशा मिल रही हो। ऐसा हर किसी के लाइफ में आता है। एक ऐसा समय आता है कि आपको लगने लगता है कि आपका विरोध सब कोई कर रहा है, ठीक ना। आप जहाँ भी जाते हैं किसी के साथ उम्मीद लेकर आप खाली हाथ लौट जाते हैं, आपको केवल और केवल हाथ लगती है तो वो निराशा, ठीक है। चाहे आप एक प्रोग्रामर हैं या कुछ और, आप जीवन के उस मोड़ पर खड़े होते यहाँ पे होते हैं जहाँ सब कुछ गलत हो रहा होता है, जहाँ पे आपको लगता है कि सब कुछ गलत हो रहा है आपके साथ या अगल-बगल में सब कुछ आपको गलत ही दिखता है। अब चाहे ये कोई सॉफ्टवेयर हो सकता है जिसे सभी ने रिजेक्ट कर दिया हो, या आपका कोई फैसला हो सकता है जो बहुत ही भयानक साबित हुआ हो। आपका फैसला, कुछ आप फैसला लिए और पता लगा कि बहुत भयानक है, ये बहुत गड़बड़ है। ऐसे बहुत सारे चीज़ें होते रहती हैं हर किसी के लाइफ में। लेकिन सही मायने में विफलता सफलता से ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। हाँ दोस्तों, ये सही बात है कि विफलता जो है सफलता से ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आप जितना बड़ा, मतलब कि आपको जितने ज़्यादा असफल होंगे ना, उतना ही बड़ा मुकाम पे जाएंगे, ठीक ना। थॉमस एडिसन या बहुत सारे ऐसे, अ, लोगों की, महान लोगों की, जो बड़े-बड़े लोग हैं, जिन्होंने इतिहास रची है उनकी जब कहानी आप सुनेंगे तो वहाँ पे क्लियर होगा कि वो लोग कई बार अपने जीवन में असफल हुए हैं। एक समय ऐसे आया है कि वो छोटे-छोटे चीज़ों में असफल हुए हैं, लेकिन बहुत बड़े पद पे, बहुत बड़े ओहदे पे बहुत बड़ी सफलता प्राप्त किए हैं, ठीक ना। ऐसी होती हैं। हमारे इतिहास में जितने भी बिजनेसमैन, साइंटिस्ट और महापुरुष हुए हैं, वो जीवन में सफल बनने से पहले लगातार कई बार फेल हुए हैं। हाँ दोस्तों, सफल बनने से पहले वो लगातार कई बार फेल हुए हैं। जब हम बहुत सारे कम यहाँ पे काम होगा, बहुत सारे काम कर रहे हों तो ये ज़रूरी नहीं कि सब कुछ सही ही होगा, ये ज़रूरी नहीं है कि सब कुछ सही होगा, लेकिन अगर आप इस वजह से प्रयास करना छोड़ देंगे तो कभी सफल नहीं हो सकते। अगर इस वजह से आप प्रयास करना छोड़ देंगे तो कभी सफल नहीं हो सकते। हेनरी फोर्ड जो विलियन, देखिए यहाँ पे खूब ध्यान से पढ़ेंगे इसको, विलियनेर, क्या पढ़ेंगे इसको, विलियनेर और विश्व प्रसिद्ध फोर्ड मोटर कंपनी के मालिक, यहाँ पे क्या होगा, मालिक हैं। सफल बनने से पहले फोर्ड पांच अन्य बिजनेस में फेल हुए थे, पांच अन्य बिजनेस में फेल हुए थे। कोई और होता तो पांच बार अलग-अलग बिजनेस में फेल होने और कर्ज में डूबने के कारण टूट जाता। क्या करता, कर्ज में डूबने के कारण टूट जाता। लेकिन फोर्ड ने ऐसा नहीं किया और आज तक विलियनेयर कंपनी के मालिक हैं। यहाँ पे मालिक होगा, विलियनेयर कंपनी के क्या हैं, मालिक हैं हेनरी फोर्ड, ठीक है। अगर विफलता की बात करें तो थॉमस अल्वा एडिसन का नाम सबसे पहले आता है। हाँ दोस्तों, थॉमस अल्वा एडिसन का नाम सबसे पहले आता है। लाइट बल्ब बनाने से पहले उसने लगभग एक हज़ार विफल प्रयोग किए थे। एक हज़ार विफल प्रयोग, एक दो प्रयोग नहीं, एक हज़ार, समझ रहे हैं ना। बार बार वो असफल हो रहे थे, बार बार असफल हो रहे थे। अल्बर्ट आइंस्टाइन जो चार साल की उम्र तक कुछ बोल नहीं पाता, यहाँ पे होगा पाता था, वो बोल नहीं पाता था। लोग बोलते थे कि ये गूंगा होगा, ये बोल नहीं सकता है। चार साल की उम्र तक कुछ बोल नहीं पाता था और सात साल की उम्र तक निरक्षर था, यानी एक भी अक्षर पढ़ाई नहीं की थी।
लोग उसको दिमागी रूप से कमज़ोर मानते थे, लेकिन अपनी थ्योरी और सिद्धांतों के बल पर वो दुनिया का सबसे बड़ा साइंटिस्ट बना। कौन? अल्बर्ट आइंस्टीन, जो दुनिया का सबसे बड़ा साइंटिस्ट बने अपने थ्योरी और सिद्धांतों के आधार पर। अब जरा सोचो कि अगर हेनरी फोर्ड पाँच बिजनेस में फेल होने के बाद निराश होकर बैठ जाता या एडिसन नौ सौ निन्यानवे असफल प्रयोग के बाद उम्मीद छोड़ देता और आइंस्टाइन भी खुद को दिमागी कमज़ोर मान के बैठ जाता तो क्या होता। तो आज जो हम लोग जो भी चीज़ प्राप्त किए हैं ये असफलता का ही कारण है दोस्तों। यदि वो लोग असफल होने के बावजूद भी छोड़ दिए रहते तो ये चीज़ जैसे बल्ब है या बहुत सारे चीज़ें हैं जो हम लोग आज उसका यूज कर रहे हैं, फ़ायदा उठा रहे हैं, नहीं होती हम लोगों के पास। हम बहुत सारी महान प्रतिभाओं और आविष्कारों से अनजान रह जाते हैं, हम लोग जानते ही नहीं कि वो क्या होता है, क्या चीज़ होती है, ठीक ना। तो मित्रों तो मित्रों असफलता सफलता से कहीं ज़्यादा महत्वपूर्ण है। असफलता क्या है? सफलता से कहीं ज़्यादा महत्वपूर्ण है। असफल ही इंसान को सफलता का मार्ग दिखाती है। असफलता ही इंसान को क्या करती है? सफलता की मार्ग दिखाती है। किसी महापुरुष ने बात कही है कि, किसी महापुरुष ने बात कही है कि winners never quit and quitters never win. जो विनर है, विजेता है, वो कभी नहीं छोड़ता है और जो छोड़ने वाला है वो कभी विजेता नहीं बन सकता, वो कभी विजेता नहीं बन सकता। जीतने वाले कभी हार नहीं मानते और हार मानने वाले कभी जीत नहीं सकते। जो हार मान गया वो कभी जीत नहीं सकता, ठीक ना। आज सभी लोग अपने भाग्य और परिस्थितियों को फोकस मतलब फोकस करते हैं, फोकसते हैं। अब जरा सोचिए, अगर एडिसन भी खुद को अनलकी समझकर प्रयास करना छोड़ देता तो दुनिया एक बहुत बड़े आविष्कार से वंचित रह जाती। आइंस्टीन भी अपने भाग्य और परिस्थितियों को कोस सकता था, लेकिन उसके ऐसा नहीं किया। तो आप क्यों करते हो? आप क्यों हमेशा भाग्य के भरोसे छोड़ते हैं? आप क्यों हमेशा अपने आप को कोसते रहते हैं, ठीक ना।
अगर किसी काम में असफल हो भी गए हो तो क्या हुआ, ये अंत तो नहीं है ना, फिर से कोशिश करो, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है। जो कोशिश लगातार करते हैं उनकी कभी हार नहीं होती है। मित्रों, असफलता तो सफलता की एक शुरुआत है, इससे घबराना नहीं चाहिए, बल्कि पूरे जोश के साथ फिर से प्रयास करना चाहिए, पूरे जोश के साथ फिर से प्रयास करनी चाहिए। तो दोस्तों, यह स्टोरी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए, बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज की class पे एंड करते हैं, मिलते हैं अगले class में। जय हिंद।